इस video को देखिए, देखिए गाइस, बताइए अब ये हो क्या रहा है। हाफ भी है प्लस ego lifting. जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Gaurav Dhingra और आज हम बात करेंगे Top 6 मिस्टेक जो beginner नॉर्मली gym में करते हैं। So first mistake is pre workout meal. आपने gym में बहुत से लोगों को देखा होगा, शायद आप भी उनमें से एक है जो ये मिस्टेक करते हैं। आप कोई भी pre workout meal लेके या स्नैक्स लेके आप डायरेक्ट gym में जाके वर्कआउट करना स्टार्ट कर देते हैं। So it's a wrong approach. आपको कोई भी अगर लाइट स्नैक है, अगर आप एप्पल ले रहे हैं या बनाना ले रहे हैं तो भी आपको 45 मिनट्स का ब्रेक लेके वर्कआउट स्टार्ट करना है। अगर आप हैवी मील ले रहे हैं तो आपको 2 से 2.5 घंटे का ब्रेक लेके ही वर्कआउट स्टार्ट करना है। Pre workout meal हमारे लिए होती है ताकि हमें अच्छी परफॉर्मेंस कर सके, हमें एनर्जी मिले। बट अगर वो डाइजेस्ट ही नहीं होगी ढंग से तो आपको वॉमिटिंग आने के ज़्यादा चांस है और आप जो मन चाह आप रिजल्ट चाहते हैं वो आपको कभी भी नहीं मिलेगा। सो, अपनी pre workout meal को अच्छे से डाइजेस्ट होने दीजिए, उसके बाद अपना वर्कआउट स्टार्ट कीजिए। Our second mistake is heavy deadlift, heavy bench press, heavy squats. In short, हमारी कंपाउंड exercise के 1 रैप मैक्स चेक करने। अभी आप beginner हैं, आप अभी 1 रैप मैक्स चेक मत कीजिए। आपके लिए जो परफेक्ट रैप रेंज है वो है 8 टू 12, क्योंकि most of the guys gym में जो आते हैं नॉर्मल फिटनेस या मसल गेन करने के लिए आते हैं। आप उन्हें देख के जो हैवी, जो कई सालों से हैवी डेडलिफ्ट कर रहे हैं, आप उनसे इन्फ्लुएंस होके आप अपना 1 रैप मैक्स चेक मत कीजिए। इस लाइक कि आपने अभी स्कूल में एडमिशन लिया है, आप सीधा प्लस टू का सिलेबस नहीं कर सकते, इसलिए step by step, class by class जाइए। आप भी इस प्लस टू के सिलेबस यानी कि उस हैवी डेडलिफ्ट पे पहुंच सकते हैं। बट अभी आप अपना जो स्कूल में आपने एंटर किया है उस सिलेबस को ढंग से क्लियर कीजिए, एक दिन आप भी वहां पहुंचेंगे। इसलिए अगर आप 1 रैप मैक्स चेक करते रहेंगे आपको रिजल्ट तो कुछ नहीं मिलेगा, आपको इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा हैं। इसलिए जो पावर लिफ्टिंग करना चाहते हैं या जिनका गेम है ऐसा कुछ, सो गाइज आप सुपरविजन के अंदर किसी स्पेशलिस्ट ट्रेनर्स के अंदर ही अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कीजिए और औरों लोगों से देख के देखा देखी में मत ट्राई कीजिए। आपके लिए जो रैप रेंज है वो है 8 टू 12। चलिए अब बात करते हैं थर्ड मिस्टेक की, जो कि है स्पॉट रिडक्शन फैट लॉस। अगर इसको सरल भाषा में समझें तो बॉडी के पर्टिकुलर एक एरिया से फैट लॉस करना। एग्जाम्पल लेके समझे तो साइड फैट। आपने gym में देखा होगा बहुत से लोग कहते हैं कि हमें सिर्फ साइड साइड से पतला कर दो, हमारी बाकी बॉडी ठीक है, सिर्फ साइड का फैट कम करवा दो। और वो 500 500 हजार हजार रैप लगाते हैं साइड बेंडिंग इस exercise के।
गाइज, अगर आप साइड बेंड नॉर्मल भी होते हैं तो ये आपके स्पाइन के लिए एक नॉर्मल पोजीशन नहीं है, इससे आपकी स्पाइन पे प्रेशर पड़ता है। और अगर आप साथ में वेट ले लेते हैं तो आपकी स्पाइन पे इंजरी होने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो प्लीज़ ये गलतियां मत कीजिए। आपको नॉर्मल अगर फैट लॉस करना है पूरी बॉडी से होगा पहली बात तो। दूसरा, आपको ओवरऑल पूरी बॉडी को ट्रेन करना है, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करनी है, साथ में अच्छी क्लीन एंड नीट डाइट रखनी है जिससे पूरी बॉडी का फैट जाएगा, पर्टिकुलर एक एरिया से फैट नहीं जा सकता। ये साइंटिफिक प्रूफ है। चलिए बात करते हैं हमारे फोर्थ पॉइंट की, जो कि है straight go for a cardio without stretching and warm up. आपने जिम में बहुत से लोग देखे होंगे जो beginner भी हैं और जो काफी टाइम से कर रहे हैं, उनकी कार्डियो की सबसे फेवरेट exercise है ट्रेडमिल। वो ट्रेडमिल पे आएंगे 10 से 12 की स्पीड पे बिना वार्म अप बिना स्ट्रेचिंग के भागना शुरू कर देंगे, जो कि एक रिस्की है। मैंने पिछली वीडियो में बताया था, इससे आपको हार्ट अटैक आने के चांसेस भी हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पूरी वीडियो देख सकते हैं, मैंने उसमें बहुत से रीजन बताए हैं जिससे आपको जिम में हार्ट अटैक क्यों आते हैं। चलिए बात करते हैं जिम में अब जो बहुत से लोग विदाउट वार्म अप बिना स्ट्रेचिंग के कार्डियो ट्रेडमिल करते हैं या स्ट्रेंथ ट्रेनिंग भी करते हैं, इट्स अ रॉन्ग अप्रोच। आपको अपनी बॉडी को पहले वार्म अप करना है, स्ट्रेचिंग करना है, धीरे धीरे वेट इंक्रीज करना है। अगर आप ट्रेडमिल कर रहे हैं तो धीरे धीरे 5 से 10 मिनट तक नॉर्मल स्पीड में सिर्फ वॉकिंग कीजिए, ताकि आपका हार्ट नॉर्मली उस पोजीशन को, उस रेंज को समझ सके कि क्या हो रहा है। आपका ब्रेन, आपकी बॉडी उसके लिए थोड़ी सी यूज टू हो सके, ग्रैब कर सके कि क्या हो रहा है। उसके बाद धीरे धीरे आप अपनी स्पीड को इंक्रीज कीजिए और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कर रहे हैं तो वेट को इंक्रीज कीजिए। स्ट्रेट हैवी ना लिफ्ट कीजिए और ना ही स्ट्रेट रनिंग कीजिए, इससे आपको इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा है, आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। अगर आप फैट लॉस करते भी हैं तो भी आपको तेज़ तेज़ भागने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग सोचते हैं कि हम रनिंग करेंगे 35 मिनट, 40 मिनट, एक एक घंटा तो हम पतले हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं होगा, आप स्किनी हो जाएंगे अगर आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग ही नहीं कर रहे हैं। आप एक एक घंटा रनिंग कर रहे हैं, आप में एनर्जी तो वैसे भी नहीं बचेगी, आप उल्टा आपकी चर्बी लटक जाएगी। इसलिए आपको इससे ज़्यादा नुकसान है। आपको कुछ भी फैट लॉस करना है, कुछ भी करना है, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करनी है, स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे वेट इंक्रीज करना है, थोड़ी थोड़ी स्पीड में आपको रनिंग करनी है। ठीक है गाइस, ये था हमारा फोर्थ पॉइंट। चलिए बात करते हैं हमारी फिफ्थ मिस्टेक की, जो कि है ओवर ट्रेनिंग। आपने जिम में बहुत से लोग देखे होंगे जो ये सोचते हैं कि जितना ज़्यादा वर्कआउट करेंगे उतनी जल्दी बॉडी बनेगी। वो बहुत से लोगों को देखते हैं जो पुराने एथलीट हैं, जो दो ढाई घंटे लगाते हैं, तो हम भी अगर दो ढाई घंटे जिम में लगाएंगे तो हमारी बॉडी जल्दी बन जाएगी। Right, it's a wrong approach.
आपको क्या करना है, आपको डबल मसल करनी है, आपको वीक में सिर्फ चार दिन वर्कआउट करना है, डबल मसल में भी तीन तीन exercise करनी है उन दोनों बॉडी पार्ट्स की, ताकि आपकी अच्छी से रिकवरी हो सके। आप धीरे धीरे चार दिन से पाँच दिन पे आएंगे, पाँच दिन से छः दिन पे, और सातवां दिन तो आपको फिर भी रेस्ट लेना है। अगर आप सातों के सातों दिन ट्रेनिंग करेंगे आपकी बॉडी को रेस्ट नहीं मिलेगा, रिकवरी नहीं होगी, आपकी बॉडी में सोरनेस रह जाएगी। आप जो रिजल्ट चाहते हैं उससे तो आप वैसे भी बहुत दूर रह जाएंगे। आप परेशान होकर शायद जिम ही छोड़ देंगे कि आपकी बॉडी में कभी यहाँ दर्द है, कभी वहाँ दर्द है, आपका मूड भी ख़राब रहेगा, आपके घर वाले भी कहेंगे कि तू जिम छोड़ दे भाई, तेरे बस की नहीं है, तेरे कभी यहाँ दर्द है, तेरे कभी तेरे वहाँ दर्द है, तू जिम नहीं कर सकता। आप खुद ही परेशान होकर जिम छोड़ देंगे। इससे अच्छा जिम में सिर्फ चार दिन जाइए, डबल मसल कीजिए, वीक में तीन दिन का रेस्ट लीजिए, दो दिन कीजिए फिर रेस्ट लीजिए, दो दिन जाइए फिर रेस्ट कीजिए। ऐसे आप अपने ट्रेनिंग को अपने शेड्यूल बनाइए ताकि आपकी रिकवरी अच्छी हो सके, आपकी नींद अच्छी हो सके, आपकी डाइट अच्छी हो सके, आपका मूड अच्छा रह सके और आप प्रोसेस बाय प्रोसेस अच्छी लिफ्टिंग करके अच्छे एथलीट बन सके। So guys please over training मत कीजिए। चलिए बात करते हैं हमारे सिक्स पॉइंट्स यानी कि आज के लास्ट पॉइंट के बारे में, जो कि है Half range of motion. उससे पहले आप इस वीडियो को देखिए, देखिए गाइस, बताइए अब ये हो क्या रहा है। हाफ भी है प्लस ego lifting भी है। अगर आपको लंबा चलना है गाइस तो प्लीज़ ego lifting से दूर रहिए, Half range of motion से दूर रहिए। हाफ करेंगे तो हाफ बॉडी बनेगी, सीधी सी बात है गाइस। अगर आप कोई भी हाफ ही लगाते रह जाएंगे तो पूरा मसल डेवलप हो ही नहीं पाएगा। चाहे आप स्क्वाट्स लगाइए, बेंच प्रेस, डेडलिफ्ट, कोई भी मसल ग्रुप लीजिए, कोई भी मसल exercise लीजिए, कोई भी लीजिए, आपको फुल रेंज ऑफ मोशन में लगाना है। हाफ लगाएंगे तो कभी भी वो मसल अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएगी। और ego lifting से भी दूर रहिए। अगर आपको लंबा चलना है, लंबा एथलीट बनना है, एक लंबे टाइम तक इस करियर में रहना है, इस फील्ड में रहना है, आपको अच्छी फिजिक्स चाहिए एक लंबे टाइम तक, तो प्लीज़ अपने आप को समझिए, आपकी बॉडी की आवाज़ को समझिए। आपकी बॉडी आपको जवाब देती है, बात करती है आपसे कि आप कहाँ सही हो कहाँ गलत हो, लेकिन आप उस आवाज़ को दबा देते हो। सो प्लीज़ ना ego lifting कीजिए, ना ही Half range of motion में exercise कीजिए, फुल रेंज ऑफ मोशन में exercise कीजिए, अच्छे से अपने फिजिक को डेवलप कीजिए। सो गाइज ये थे आज के हमारे सिक्स पॉइंट। आपको वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अभी कभी लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and Radhe Radhe.